जब से भारत के पूर्व विकेटकीपर महेंद्र सिंह धोनी ने इंटरनेशनल Cricket से संन्यास लिया है, जब से हर कोई इसी मुद्दे पर चर्चा कर रहा है। धोनी ने स्वतंत्रता दिवस के मौके पर संन्यास का ऐलान कर सबको चौंका दिया था। आईसीसी की तीनों ट्रॉफी पर कब्जा करने वाले दुनिया के एकमात्र कप्तान धोनी के संन्यास के बाद हर कोई बात कर रहा है कि उन्हें शानदार तरीके से विदाई मिलनी चाहिए थी। इस कड़ी में पाकिस्तान के पूर्व तेज गेंदबाज और रावलपिंडी एक्सप्रेस के नाम से मशहूर शोएब अख्तर ने तो यहां तक कह दिया है कि अगर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चाहे तो धोनी अगले साल भारत में होने वाले टी वर्ल्ड कप में खेलते नजर आ सकते हैं। शोएब अख्तर यूट्यूब चैनल बोल वसीम पर धोनी के संन्यास को लेकर बात कर रहे थे। उनसे पूछा गया कि अब धोनी की अगली पारी क्या होगी। इस पर शोएब ने कहा कि अभी तो वो दो साल आईपीएल खेलेंगे। मुझे लगता है हमें उन्हें शुभकामनाएं देनी चाहिए। मुझे लगता है कि धोनी एक दो और आईपीएल खिताब जीतना चाहते हैं और कल को पता नहीं कि अगर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी धोनी से 2021 विश्व कप खेलने की गुजारिश करें तो वो पीएम को तो मना नहीं करेंगे। हमारे देश के प्रधानमंत्री इमरान खान के साथ भी ऐसा हुआ था और उन्हें जियाउल हक ने विश्व कप खेलने के लिए बुलाया था। अख्तर ने आगे कहा कि पूरा भारत देश चाहता था कि धोनी को भव्य विदाई मिले। ऐसे में अगर ऐसा कुछ होता है उनके सभी फैंस को बहुत खुशी होगी। अगर वो ऐसा नहीं चाहते हैं तो ये उनकी पर्सनल चॉइस होगी। 45 साल के इस क्रिकेटर ने कहा कि मुझे पूरी उम्मीद है कि उनके फेयरवेल मैच में पूरा स्टेडियम खचाखच भरा होगा। धोनी के इंटरनेशनल Cricket की बात करें तो उन्होंने अपना अंतिम मैच न्यूजीलैंड के खिलाफ पिछले साल विश्व कप में खेला था। तब टीम India को सेमीफाइनल मुकाबले में कीवी टीम के खिलाफ करीबी मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा था। इसके बाद धोनी पिछले एक साल से ज्यादा समय तक इंटरनेशनल Cricket से दूर रहे थे।